सब्सक्राइब करिए sahil tech Channel को और बेल आइकन प्रेस करके ऑल कर दीजिए लेटेस्ट जीएसएम वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Hey what's up guys, this is Sahil and you watching Sahil Tech. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आऊँ एक बहुत ही ज़बरदस्त मेथड और मैं साथ में आपको प्री लोडर फाइल्स भी दूंगा जिसमें आप अपने oppo और REALME के फ़ोनों को अनलॉक कर सकते हैं, उसमें पैटर्न पिन पासवर्ड जो भी लगा उसे रिमूव कर सकते हैं। साथ में मैं प्रूफ के साथ वीडियो बना रहा हूँ, अपने फ़ोन में करके दिखाऊंगा, उसी तरीके से आपको करना है। अगर से गाइस आप इस मेथड को पूरा फॉलो करते हैं तो आपका पैटर्न पिन पासवर्ड रिमूव हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। और गाइस ये आपका विदाउट डोंगल वर्क करेगा, इसमें आपको कोई भी डोंगल की ज़रूरत नहीं होगी। तो गाइस जैसे कि C M two, Hydra, U M T, M R T ने जो अपडेट निकाला है वही मैं आपको फाइलें दूंगा और एक क्लिक पे आप अनलॉक कर सकते हैं, एक टूल वो भी दूंगा। तो गाइस इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा ए टू जेड। तो गाइस इस वीडियो को पूरा लास्ट टाइम तक आप जरूर देखिएगा। तो गाइस आप इस वीडियो को लाइक भी कर दिएगा क्योंकि आगे बहुत सारी वीडियो आने वाली है एम आई अकाउंट पे, एफ आर पी पे, सब एक क्लिक पे अनलॉक होंगे। तो गाइस इस वीडियो को आप लाइक कर दिएगा और फ्रेंड्स आपने भी देखा हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दिए ताकि आपको मेरे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड आपको ये वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक भी कर दिएगा।
तो गाइस OPPO REALME का pattern pin password lock remove करने के लिए आपको क्या करना होगा, ये देखिए ये सब फाइलों को डाउनलोड कर लेना है। मैं आपको डाउनलोड करने का भी तरीका बता देता हूँ। आपको फाइल में मिलेगा क्या, आपको ये देखिए ड्राइवर मिल जाएगी, M C T bypass tool मिल जाएगी और एस पी फ्लैश टूल मिल जाएगी। और यहाँ पे से आपको कितनी सारी फाइलें मैंने दे रखी हैं, प्री लोडर्स सारे दे रखे हैं। ये देखिए बहुत सारे मॉडल्स के प्री लोडर्स हैं, यहाँ पे सारे आपको मिल जाएंगे। इसमें ज़्यादा एम बी की भी ये फाइल नहीं है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ कितने एम बी की फाइल है। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए ये सेवेंटी सेवन एम बी की फाइल है, ज़्यादा लंबी भी फाइल नहीं है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको डाउनलोड करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ इसे कैसे डाउनलोड करना है। तो गाइस डाउनलोड करना मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आपको वीडियो के नीचे इस तरीके की लिंक मिलेगी, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप मेरी वेबसाइट में आ जाएंगे। वेबसाइट में आने के बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पे देखिए डाउनलोड लिंक मिलेगी, ग्रीन कलर की लिंक पे आपको क्लिक कर देना है सिंपल। तो गाइस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको जो भी ऐड यहाँ पे शो करे उस पर आपको क्लिक कर देना है और जो भी इसकी लिंक आए यहाँ पे से जैसे ही आप उस ऐड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये लिंक आ जाएगी। इस लिंक को कॉपी करके सबमिट ऐड हेयर पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे से के पेस्ट कर देना है, इसके बाद सबमिट कर देना है। इसके बाद यहाँ पे ये देखिए डाउनलोड लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगी। यहाँ पे ये देखिए यहाँ पे दो सेकंड के लिए वेट करना होगा। ये देखिए डाउनलोड लिंक, इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे से आपको चार सर्वर मिलेंगे। ये देखिए सर्वर वन, सर्वर टू और सर्वर फोर। यहाँ पे से सर्वर वन मेगा की है, सर्वर टू गूगल ड्राइव और सर्वर थ्री मीडिया की और यहाँ पे अल्टरनेट आप सर्वर वन पे जिस पे आप चाहें आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। मैं सर्वर वन पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेता हूँ। आप इस पे सर्वर पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको फिर से वही प्रोसेस करना है जो आपने पहले प्रोसेस किया था, वही आपको प्रोसेस करना है सबमिट करके। ये देखिए डाउनलोड लिंक मिल जाएगी, इस तरीके से आप डाउनलोड कर सकते हैं कोई भी फाइल। तो गाइस फाइल डाउनलोड करने के बाद आपको सिंपल इसे एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको ये फोल्डर मिल जाएगा, इस फोल्डर को आपको ओपन कर लेना है। फोल्डर को ओपन करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले अगर से आप में ड्राइवर इंस्टॉल नहीं है तो ड्राइवर इंस्टॉल कर लीजिएगा और एम सी टी टूल आपको इसमें मिल जाएगी, एस पी फ्लैश टूल मिल जाएगी। इसके बाद यहाँ पे से ये देखिए एम सी टी टूल आपको मिल जाएगी, इसको सिंपल ओपन कर लेना है आपको। ये बहुत ही ज़बरदस्त टूल है जिसकी हेल्प से सारे सी पी यूज़ आपके अनलॉक हो जाएंगे। आप सारे विदाउट बॉक्स आप इसकी हेल्प से कर सकते हैं ऑथेंटिकेशन बाईपास। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं इस टूल में आपको पाइथन भी इंस्टॉल नहीं करनी पड़ेगी, ना ही लिब यूएसबी ड्राइवर इंस्टॉल करनी पड़ेगी। इसमें ऑटोमेटिकली आपका ले लेगा, इंस्टॉल पहले ही से हो जाएगा आपका पाइथन। तो गाइस इसमें आपको सी पी यूज़ में आप दिखा देता हूँ कितने सारे सी पी यूज़ दिए हैं और ये हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहे हैं। मैंने पूरा चेक किया इसमें, मैं आपको आगे वीडियो में चेक भी कराऊंगा किससे किसे करना है आपको। तो गाइस सबसे पहले आपको इस टूल को ओपन कर लेना है और यहाँ पे से इसको ऑटो पे लगा देना है। अगर आपको चिप सेट पता है तो उसे सिलेक्ट कर लीजिएगा, मैं यहाँ पे ऑटो पे लगा देता हूँ उसे। ऑटो पे लगाने के बाद आपको सिंपल बाईपास पे क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे ये ड्राइवर इंस्टॉल कर देगा और यहाँ पे लिख के आएगा वेटिंग फॉर बूट रोम। अब आपको अपने फ़ोन को एम टी के मोड में कनेक्ट करना है। यहाँ पे मैं अपने oppo फ़ोन को आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरे oppo के फ़ोन में पैटर्न लॉक लगा है, इसे रिमूव करते हैं उसी मेथड से। तो चलिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन को पावर ऑफ कर लिए और इस स्टेप में आगे बताता हूँ। पहले आपको अपनी S P flash tool open कर लिए, यहाँ पे से आपको अपनी स्कैटर फाइल लोड कर लेनी है। जो भी आपका फर्मवेयर है उसकी लेटेस्ट आपको फर्मवेयर डाउनलोड कर लेना है, ऑफिशियल वेबसाइट से कर सकते हैं या मैं आपको प्री लोडर फाइल सारी दे दूँगा, उसमें से आप ले लीजिएगा अपना प्री लोडर। यहाँ पे से आपको ये देखिए ये डाउनलोड एजेंट भी आपको मैं उसी में दे दूंगा, आपको डाउनलोड एजेंट यहाँ पे से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे से ऑथेंटिकेशन, यहाँ पे से इसकी ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे से आप इतने में आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पे ये देखिए प्री लोडर यहाँ पे से ऐड हो। तो गाइस प्री लोडर फाइल आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं अपने मॉडल के हिसाब से, या गूगल से आप डाउनलोड कर लीजिएगा, या मैं पूरी आपको दे दूंगा प्री लोडर फाइल से जितनी भी है सब आपको उसी फाइल में डाल दूंगा। यहाँ पे से आपको प्री लोडर ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे से फॉर्मेट ऑप्शन में चले जाना है। तो गाइस फॉर्मेट में आने के बाद यहाँ पे से आपको मैनुअल सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे मैनुअली एड्रेस आपको डालना होगा। आपको एड्रेस कहाँ से डालना है वो मैं आपको बता देता हूँ। जो आपकी प्री लोडर फाइल होगी उसी में से आपको एड्रेस निकालना है, फॉर्मेट का एड्रेस जो आपका पैटर्न पिन पासवर्ड जो भी आपके फ़ोन में लगा होगा उससे रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पे से आप ये देखिए, ये देखिए स्कैटर फाइल में आपको डबल क्लिक करना है। यहाँ पे से आपको एड्रेस मिल जाएगा। एड्रेस कैसे निकालना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए स्कैटर फाइल पे डबल क्लिक करना है आपको। उसके बाद कंट्रोल प्लस एफ आपको करना है। यहाँ पे ये देखिए सर्च बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे यूज़र डेटा आपको सिंपल सर्च करना है। तो गाइस यहाँ पे पार्टीशन एड्रेस यहाँ पे से टाइप करने के बाद आपको सिंपल सर्च कर देना है। यहाँ पे से देखिए पार्टीशन आपका आ जाएगा। यहाँ पे केयरफुली ये स्टेप आपको फॉलो करना है। यहाँ पे से बड़ा ध्यान से आपको देखना है। यहाँ पे दो चीज़ें मिलेंगी, एक यहाँ पे फिजिकल स्टार्ट मिलेगा और यहाँ पे पार्टीशन स्टार्ट मिलेगा। फिजिकल स्टार्ट आपको बिगिन एड्रेस में डालना है और यहाँ पे से पार्टीशन स्टार्ट आपको फॉर्मेट लेंथ में डालना है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। ये देखिए फिजिकल स्टार्ट को यहाँ पे सिंपल आपको कॉपी करना है, बड़े ध्यान से आपको कॉपी करना है इसे। ये देखिए यहाँ पे से इसे कॉपी किया, यहाँ पे से इसको कट कर देता हूँ, स्टार्ट बिगिन स्टार्ट को इसको यहाँ पे से मैंने इसको पेस्ट कर दिया। इसके बाद यहाँ पे आप पार्टीशन स्टार्ट आप देख सकते हैं, पार्टीशन स्टार्ट को आपको यहाँ पे से कॉपी करना है। तो गाइस पार्टीशन स्टार्ट को यहाँ पे से ये फॉर्मेट लेंथ में आपको डालना होगा। ये देखिए पार्टीशन स्टार्ट को आपको सिंपल यहाँ पे से कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद फॉर्मेट लेंथ में डालना है आपको। एक बार आपको चेक भी कर लेना है इसमें आपने सही से डाला है कि नहीं। यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। एक बार आपको दोबारा से चेक कर लेना है, आपको मिसमैच ना हो कहीं से। मैं एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ। ये आपको बड़ा स्टेप ध्यान से रखना है ताकि आपका फ़ोन डेथ ना हो। तो यहाँ पे तो ये देखिए मैंने पूरा चेक कर लिया, ये एकदम मैचिंग है। इसके बाद आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे से आपको अपने फ़ोन को कनेक्ट करना होगा। अब फ़ोन को कनेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे ये देखिए आपको ऑथेंटिकेशन बाईपास करना होगा। ऑथेंटिकेशन बाईपास करने के लिए ये टूल को ओपन करना होगा आपको। तो गाइस सबसे पहले आपको इस टूल को ओपन कर लेना है और यहाँ पे से इसको ऑटो पे लगा देना है। अगर आपको चिप सेट पता है तो उसे सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे ऑटो पे लगा देता हूँ उसे। ऑटो पे लगाने के बाद आपको सिंपल बाईपास पे क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पे ये ड्राइवर इंस्टॉल कर देगा और यहाँ पे लिख के आएगा वेटिंग फॉर बूट रोम। अब आपको अपने फ़ोन को एम टी के मोड में कनेक्ट करना है। यहाँ पे मैं अपने oppo फ़ोन को आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। गाइस अब आपको अपने फ़ोन में वॉल्यूम डाउन प्रेस करके यूएसबी केबल इंसर्ट कर देनी है। तो आपका ये देखिए फ़ोन डिटेक्ट हो जाएगा इसमें। ये देखिए ऑथेंटिकेशन बाईपास इसने कर दिया, यहाँ पे से लिख के भी आ गया है ऑथेंटिकेशन बाईपास यहाँ पे सक्सेसफुली। तो गाइस अब आप एस पी फ्लैश टूल में अपना कनेक्शन चेक कर लिए। कनेक्शन में जाके ये देखिए कॉम आ आ चुका है। ये देखिए कॉम सेवन इसमें लिखा हुआ है। कॉम सेवन आपकी ये देखिए इसमें टूल में भी आपका लिख जाएगा। ये देखिए ऑथेंटिकेशन बाईपास यहाँ पे कॉम सेवन इसमें भी आपको मिल जाएगा। एस पी फ्लैश टूल में मैं आपको डिवाइस मैनेजर में भी अपना दिखा देता हूँ, उसमें भी कॉम सेवन लिख के आ रहा होगा। तो गाइस डिवाइस मैनेजर मेरा यहाँ पे से ओपन हो चुका है। इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ मीडिया टेक का यहाँ पे से यूएसबी ड्राइवर आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे से ये देखिए यूएसबी पोर्ट में मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए कॉम सेवन यहाँ पे से भी लिख के आ रहा है, कॉम सेवन इसमें भी आपका लिख के आ रहा है, कॉम सेवन आपका टूल में भी लिख के आ रहा है। तो आपको देख सकते हैं ये मैंने पूरा ये देखिए आपको प्रूफ दिया है, ये पूरा टूल हंड्रेड परसेंट वर्क कर रही है। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे से कनेक्शन चेक करने के बाद ये आपको बिट पूरा हाई रखना है। आपको हाई रखने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल स्टार्ट पे क्लिक करना है। यहाँ से एड्रेस आपने पूरा डाल दिया, इसके बाद सिंपल स्टार्ट पे क्लिक कर दिए। तो अब गाइस ये देखिए पैटर्न इसने बाईपास कर दिया मेरा, ये देखिए टिक लग के आ गया। अब मैं अपना फ़ोन ओपन करके आपको दिखा देता हूँ पैटर्न रिमूव हुआ कि नहीं। तो गाइस अब हम लोग अपने फ़ोन में देख लेते हैं इसमें पैटर्न लॉक बाईपास हुआ कि नहीं। यहाँ पे से ये देखिए मैंने यूएसबी केबल रिमूव कर दी और यहाँ पे से आपको पावर ऑन कर लेना है। मैं ये देखिए अपना पावर ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे oppo का लोगो आ चुका है। अब मेरा फ़ोन ऑन हो रहा है। यहाँ पे मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देता हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो।
तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं पैटर्न लॉक मेरा बाईपास हो चुका है। ये देखिए ये फ़ोन रीसेट हो चुका है। अब मैं आपको डायरेक्ट कैसे होम स्क्रीन पे फ़ोन को ले जाना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। वो आपको क्या करना है, यहाँ पे इमरजेंसी पे क्लिक करना है, यहाँ पे से ये कोड को टाइप करना है स्टार हैश, और यहाँ पे से इसको कोड को आपको टाइप करने के बाद हैश दबा देना है। यहाँ पे से इस कोड को टाइप करेंगे तो आप डायरेक्ट होम स्क्रीन में अपने चले जाएंगे। ये आपका शॉर्टकट है। यहाँ पे से साइन इन पे इस पर क्लिक कर देना है। अगर से ऐसा नोटिफिकेशन आए या तो आपका फ़ोन डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। तो अब यहाँ पे मेरा फ़ोन आपको दिखा देता हूँ, ये फ़ोन डायरेक्ट ओपन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे पैटर्न लॉक यहाँ पे रिमूव हो गया, जो पैटर्न लॉक लगा हुआ था। इसी तरीके से आप भी रिमूव कर सकते हैं, जैसे आपका सी एम टू हाइड्रा में रिमूव होता है वैसे ही इसमें भी आपका रिमूव हो जाएगा।
तो गाइस आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिएगा और आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।